Chhattisgarh, Rajasthan और Madhya Pradesh समेत 5 राज्यों के विधानसभा चुनावों के परिणाम 3 दिसंबर को आएंगे। चुनाव परिणाम के पहले बीते दिन यानी कि 30 नवंबर को 5 राज्यों के आए Exit Poll ने पार्टियों की हकीकत सामने ला दी। पोल ऑफ पोल की माने तो Chhattisgarh में दूसरी बार कांग्रेस की सरकार वापसी कर सकती है। ज्यादातर सर्वे में कांग्रेस को बढ़त है। भूपेश बघेल लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने 5 साल के इंतजार के बाद फिर से सत्ता में लौटने को लेकर बहुत जोर आजमाइश की, लेकिन सर्वे में उसे कामयाबी मिलती नहीं दिख रही। Rajasthan और Madhya Pradesh में बीजेपी और कांग्रेस के बीच अभी भी कड़ी टक्कर है। ऐसे में सवाल है कि Chhattisgarh में बीजेपी कहां चूक गई? क्या पीएम मोदी की गारंटी पर भूपेश बघेल की गारंटी भारी पड़ गई? क्या Rajasthan की तरह Chhattisgarh में भी कोई परंपरा का खेल चल रहा है? आगे की रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे 5 वजहों के जिसकी वजह से बीजेपी सत्ता से दूर हो गई है Exit Poll में। लेकिन उससे पहले जान लीजिए कि किस सर्वे ने कांग्रेस के बारे में कितना अनुमान लगाया। Poll state survey, Today's Chanakya, C Voter, Matrize और एक्सिस माई इंडिया जैसे कई सर्वे एजेंसियों की ओर से जारी किए गए सर्वे में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिलने का दावा है। 90 सदस्यीय विधानसभा में ज्यादातर सर्वे में कांग्रेस को 50 से ज्यादा सीटें मिलने की बात कही जा रही है। एक नजर डालते हैं उन 5 वजहों पर जिसकी वजह से कांग्रेस को यहां पर जीत मिल रही है, जबकि बीजेपी की सत्ता में वापसी की उम्मीदों पर पानी फिरता दिख रहा है। आप जान लीजिए बीजेपी को कौन गलती भारी पड़ सकती है। सीएम भूपेश बघेल की छवि, Chhattisgarh के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की साफ सुथरी छवि कांग्रेस की जीत की वजह बन रही है। उन्होंने 5 साल जिस तरह से राज्य में शासन किया, कई कल्याणकारी योजनाओं की शुरुआत की, उसने जनता के बीच उनकी छवि को चमकाया है। अपने शासनकाल में बिना किसी विवाद के कुशलतापूर्वक सरकार चलाने की निपुणता ने उनकी छवि को चमकाया ही है। राज्य में कांग्रेस ने अपने चुनाव प्रचार की शुरुआत भूपेश हैं तो भरोसा है के नारे से की। हालांकि पार्टी के अंदर अंदरूनी विवाद के बीच नारा बदला और कांग्रेस है तो भरोसा है कर दिया गया। यही नहीं, विधानसभा चुनाव से कुछ समय पहले से सीएम बघेल के करीबियों के यहां ईडी यानी प्रवर्तन निदेशालय और इनकम टैक्स के छापों की वजह से उनके पक्ष में छवि बनती दिखी। राज्य के लोगों के बीच यह संदेश गया कि ये छापे उन्हें परेशान करने के लिए डाले गए। बीजेपी की ओर से बघेल सरकार को भ्रष्ट बताने की कोशिश हुई, लेकिन ऐसा लगता है कि जनता को बघेल सरकार के प्रति कोई खास नाराजगी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी को लगातार दूसरी बार चुनाव में हार का सामना करना पड़ रहा है। उनके पीछे की कई वजहों में एक बड़ी वजह यह भी है कि उसके पास मुख्यमंत्री चेहरे का ना होना। रमन सिंह लगातार 15 साल तक बीजेपी की ओर से प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, लेकिन इस बार चुनाव में पार्टी ने रमन सिंह के रूप में सीएम का चेहरा नहीं उतारा। 2018 के चुनाव में रमन सिंह की अगुवाई में ही बीजेपी की करारी हार उसे जिसका सामना करना पड़ा। ये अलग बात है, रमन सिंह पहले 3 चुनाव में जीत के साथ सरकार बनाने में कामयाब रहे। इस बार बीजेपी ने चुनाव में सीएम चेहरा तय नहीं किया। पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह का कहना है, हम यहां पर सामूहिक नेतृत्व से चुनाव लड़ रहे हैं। परिणाम आने के तुरंत बाद विधायक दल की बैठक में नेता चुन लिया जाएगा।
भारतीय जनता पार्टी को लगातार दूसरी बार चुनाव में हार का सामना करना पड़ रहा है। उनके पीछे की कई वजहों में एक बड़ी वजह यह भी है कि उसके पास मुख्यमंत्री चेहरे का ना होना। लेकिन इस बार चुनाव में पार्टी ने रमन सिंह के रूप में सीएम चेहरा नहीं उतारा था। ये एक बहुत बड़ी वजह जिसके बारे में लगातार कहा जा रहा है। अगर हार होती है, जैसा कि Exit Poll कुछ ऐसा ही बता रहे हैं, तो ये एक वजह हो सकती है। Chhattisgarh में कांग्रेस ने शानदार तरीके से सोशल इंजीनियरिंग का इस्तेमाल भी किया। कांग्रेस ने टिकट बंटवारे में सोशल इंजीनियरिंग का खास ध्यान रखा और यही वजह है कि Exit Poll सर्वे में कांग्रेस की जीत में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के वोटर्स की अहम भूमिका रही। अनुसूचित जाति के 49% वोटर ने कांग्रेस के पक्ष में वोट किया, जबकि अनुसूचित जनजाति के 47% वोट कांग्रेस के खाते में गए। ओबीसी भी ज्यादा नाराज नहीं है और 43% वोटर्स ने कांग्रेस को वोट दिया। दूसरी ओर बीजेपी को अगड़ी जाति के वोटर्स ज्यादा मिले। 47% सवर्ण वोटर्स बीजेपी के साथ गए तो 39% सवर्ण कांग्रेस के साथ। बीजेपी को एससी एसटी की तुलना में ओबीसी बिरादरी 48% के वोट ज्यादा मिले। ऐसे में समझा जा सकता है बीजेपी को एससी एसटी वोटर्स की नाराजगी का सामना करना पड़ा है। बीजेपी हर चुनाव में हिंदुत्व कार्ड खेलने की कोशिश में रहती है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन लगता है कि Chhattisgarh में वो इस मामले में कहीं पिछड़ गई है। भूपेश बघेल सरकार अपने यहाँ लगातार सॉफ्ट हिंदुत्व कार्ड खेलते रहे। चुनावी साल में कांग्रेस ने बड़े स्तर पर हनुमान जन्मोत्सव मनाया। हनुमान जयंती पर जगह जगह सुंदरकांड, हनुमान चालीसा का पाठ हुआ। खुद सीएम बघेल भी इसमें शामिल रहे। यही नहीं, चुनाव से पहले बोले जिस बजट में प्रदेश सरकार ने रामायण महोत्सव के लिए 12 करोड़ रुपए का प्रावधान भी किया था। साथ ही सरकार ने हिंदू लोगों की आस्था को देखते हुए राम वनगमन पथ का निर्माण कराया। साथ ही प्रदेश में स्थित चर्चित माता कौशल्या मंदिर समेत 5 अहम तीर्थ स्थलों में भगवान राम की प्रतिमा का निर्माण कराया। Chhattisgarh में ही देश में एकमात्र कौशल्या माता मंदिर है। हालांकि बीजेपी ने सॉफ्ट हिंदुत्व की कार्ड के लिए कई बड़ी घोषणाएं की थी। बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र में वादा किया था कि अयोध्या में बन रहे राम मंदिर के दर्शन के लिए Chhattisgarh के लोगों को रामलला दर्शन योजना लागू करेंगे। तो भूपेश बघेल सरकार ने अपने 5 साल के कार्यकाल में कई योजनाओं की शुरुआत की। सरकार ने 3 साल पहले 20 जुलाई 2020 में गोधन न्याय योजना का आगाज किया। इस योजना के तहत ग्रामीणों, पशुपालकों और गौशाला से लगभग सरकार 2 रुपए किलो के हिसाब से गोबर खरीदती है। फिर इन गोबरों से दिए, अगरबत्ती, जैविक खाद और गुलाल समेत कई तरीके के घरेलू प्रोडक्ट्स बनते हैं। इसके अलावा सीएम बघेल ने पीएम आवास योजना की जगह ग्रामीण आवास न्याय योजना की शुरुआत की, जिसके तहत गरीबों को पक्का मकान दिया जाएगा। इन सब योजनाओं ने राज्य के वोटर्स को प्रभावित किया। भूपेश बघेल फिर से सत्ता में लौटते Exit Poll के हिसाब से दिख रहे हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।